नमस्ते, राधे राधे। मैं कंचना, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे कान्हा जी की भोग वाली थाली, जो छठी स्पेशल है। हमारे यहाँ छठी पे कान्हा जी को कौन सा भोग लगता है, वो वाली थाली मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। इस तरह से मैंने चावल बनाया है, दही बड़े बनाए हैं, BinalahsunpyajkithaliSabji है, दाल है, खीर है और पूड़ी है। कान्हा जी का भोग तुलसी के पत्तों के बिना अधूरा रहता है। इस तरह से मैंने इसमें तुलसी के पत्ते डाल दिए। देखिए, केवल इसे आप पंद्रह से बीस मिनट में तैयार कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से। इस तरह से मैंने शिमला मिर्च, आलू, टमाटर और फूल गोभी ले ली है। फूल गोभी को मैंने पहले ही थोड़ा सा पानी में उबाल लिया था और इसे इस तरह से कट करके रख लिया है। आलू भी मैं इस तरह से थोड़े बड़े पीस में ही कट करूँगी। और एक कढ़ाई गरम होने रखी है, उसमें दो छोटी चम्मच के लगभग ही हम तेल डालेंगे। सब्जियों को हमें भूनना है, भुनी हुई सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तल, तलने से ज़्यादा भुनी हुई सब्जियों का टेस्ट आता है। इस तरह से इसे मैं ढक लूँगी और ढक के ये पकेगी जब तक शिमला मिर्च हमारी कटी नहीं है। शिमला मिर्च को भी मैं इस तरह से कट कर लूँगी। अब इसके लिए हम एक ग्रेवी बनाएँगे। जो मैंने एक टमाटर लिया है, इसे हम कट कर लेंगे और इसमें इस तरह से सूखे हुए नारियल की पाँच से छः स्लाइस डाल लेंगे और कुछ चार, तीन से चार मैंने काजू डाले। बस इतने में ही इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है। इस तरह से देखिए, और हमारी ये सब्जियाँ अच्छे से भुन चुकी है। इसमें मैंने अब शिमला मिर्च डाली। शिमला मिर्च बाद में इसलिए डाली, अगर पहले डाल दे तो शिमला मिर्च बहुत ज़्यादा पक जाती और वो अच्छी नहीं लगती खाने में। इस तरह से मैंने चावल ले लिया है, उसे धो लिया, कुकर में डाल दूँगी और इसे हम एक से दो सीटी आने तक चावल को पका लेंगे। देखिए हमारी सब्ज़ी भी पक गई है। इस तरह से इसे हमें भूनना है, जो अच्छे से भुना गई है, यानी मतलब अच्छे से दब जा रही है और ये पक गई है। इसे हम निकाल लेंगे इस तरह से। अब इसी कढ़ाई में मैंने एक बड़े चम्मच के लगभग तेल डाला है, इसमें एक चम्मच के लगभग जीरा डाला है और जो हमने टमाटर और काजू का पेस्ट बना के रखा था वो ऐड कर दिया और इसे हम भून लेंगे। बहुत ही सिंपल सी बनती है ये सब्ज़ी। इसमें रेगुलर से मसाले, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। अब इसमें हम भुनी हुई सब्ज़ी डाल देंगे और सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मुझे भी नहीं पता था ये इतनी टेस्टी बनती है। BinalahsunpyajkithaliSabji भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से मैंने इसमें दो छोटी चम्मच के लगभग पानी डाल दिया है और टमाटर को मैंने थोड़े बड़े पीस में ही कट करके डाला है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है जब टमाटर के बड़े चंक्स रहते हैं। हमारी सब्ज़ी पक रही जब तक मैंने इस तरह से आटा गूंद के रख लिया है। सब्ज़ी भी हमारी पक गई है। इसे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे एक तरफ रख देंगे। अब हमारा कुकर भी देखिए ठंडा हो गया है।
इस तरह से यानी चावल दो सीटी आने तक पक गए। देखिए मैं इधर काम में लगी और हल्का सा चावल नीचे लग गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम ऊपर का चावल निकाल लेंगे। वह इस तरह से एक कटोरी के लगभग चावल मैंने निकाल लिए जो भोग में काम में आ जाएंगे। और इस तरह से बचे हुए चावल में मैंने एक पैन में ले लिया है और उसमें इस तरह से दूध डाल दिया है। अब इसमें दो कटोरी के लगभग हम शक्कर डाल देंगे और इस तरह से एक चुटकी के लगभग इसमें मैंने नमक डाला है। इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे। यानी भोग हम इस तरह से झटपट से ही और आसानी से बना सकते हैं। ये इस तरह से जब हमारी खीर अच्छे से उबल जाए, इस तरह से अच्छे से पक जाएगी तो ये गाढ़ी भी हो जाएगी। अब इसमें कुछ इस तरह से मैंने ड्राई फ्रूट्स हैं जो कि थोड़े से रोस्ट करके रखे थे, बादाम है और काजू है और इलायची पाउडर है, इसमें हम मिक्स कर देंगे। हमारी खीर भी देखिए कितनी आसानी से बन के तैयार हो गई है। अब इसमें हम केसर के धागे डाल देंगे जिससे हमारी खीर का टेस्ट भी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आएगा। और इसे हम एक उबाल आने तक और पका लेंगे। देखिए कितनी अच्छी से हमारी गाढ़ी गाढ़ी खीर बन के तैयार हुई। ठंडी होने पर और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। हमारी खीर भी बन के तैयार हो गई है। अब इस तरह से मैंने एक कटोरी के लगभग दाल ली है। इसे भी हम सेम वही कुकर में डाल लेंगे और इसमें एक चम्मच के लगभग हल्दी डालेंगे, जो एक एक टमाटर इसमें कट करके डालेंगे जिससे इसका टेस्ट अच्छा आएगा। यानी BinalahsunpyajkithaliSatvikthali दाल भी आप एक बार इस तरह से ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है।
लगा देंगे और उसे दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। इस तरह से मैंने उड़द दाल भिगा के रखी थी चार से पाँच घंटे के पहले और इसका पेस्ट बना लेंगे। एक छोटे वाले जार में मैंने छः से सात हरी मिर्च ली है, एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा, एक चम्मच के लगभग जीरा। इसे भी हल्का सा हम दरदरा ही पीसेंगे और जो हमने दाल का पेस्ट बना के रखा था उसमें ऐड कर देंगे। इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक और आधे चम्मच के लगभग मिर्च पाउडर डालेंगे। कुकर भी देखिए हमारा इस तरह से दाल हमारी पक गई है। इसमें हम गर्म पानी डाल देंगे। गर्म पानी मैंने पहले ही करके रख लिया था। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे एक उबाल आने तक पका लेंगे। अब इसमें हम तड़का लगा देंगे। सिंपल तरीके से दाल बनी हुई बहुत ही टेस्टी लगती है। राई जीरा डाला है और हरी मिर्च डाली है स्लाइस में कटी हुई, और मैंने थोड़ा सा चुटकी भर के लगभग इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला, जिससे हमारी दाल का कलर बहुत ही अच्छा आया। और इसमें हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया। देखिए BinalahsunpyajkithaliSatvikthali दाल हमारी बन के तैयार हो गई है। इस तरह से मैंने दही लिया, आधा दही और आधा पानी डालकर इसे फेंट लिया। इस तरह से हल्का सा पतला कर लिया है। इसमें स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे और इसमें भी हम तड़का लगाएंगे। यानी हम बड़े बना रहे हैं जो कान्हा जी की छठी में अक्सर बनते हैं। प्राय बहुत लोगों के घर बनते हैं, किसी के घर बनते हैं, किसी के घर नहीं बनते, पर हमारे यहाँ छठी हो, बच्चों की छठी हो या कान्हा जी की छठी हो, इसमें इस तरह से दही बड़े ही बनते हैं। इस तरह से दाल में मैंने सभी मसाले ऐड कर लिए थे। अब इसमें
कुछ कड़ी पत्ते भी डाले हैं और दाल को हम अच्छे से फेंट लेंगे। हम इसे जितना फेंटेंगे ये उतने ही अच्छे यानी मतलब मुलायम और नर्म बन के तैयार होंगे। देखिए तेल गरम होने के लिए रखा है, एक पनी ले ली है, उसके ऊपर में इस तरह से थोड़े तो थोड़ा सा बैटर लेकर इस तरह से दही यानी बड़े का शेप बना लूँगी। आप जितना छोटा या बड़ा करना चाहे उतने आप इसे कर सकते हैं। इस तरह से हम तेल में मैंने इस तरह से बड़े बना के डाल दिए हैं और जब इस तरह से ये फूल के ऊपर आ जाए तो इन्हें पलटा लेंगे। देखिए कितने हल्के से बने हैं ये, एकदम बहुत ही ज़्यादा यानी मतलब अच्छे बन के तैयार होते हैं। हमारे बड़े भी बन के तैयार हो गए और जो हमने तड़के वाला दही रखा था उसमें हम इस तरह से इन्हें गर्मा गर्म डाल देंगे तो ये पाँच मिनट में ही अच्छे से फूल के तैयार हो जाते हैं। अब इसी कढ़ाई में मैंने इस तरह से पूड़ियाँ बनाकर भी तैयार कर ली है। यानी कान्हा जी की भोग की थाली को केवल आप झटपट से इस तरह से बनाकर तैयार कर सकते हैं। केवल मैंने इतना कान्हा जी के भोग के लिए ही पंद्रह से बीस मिनट में ही बनाकर तैयार कर लिया था। हाँ, कुकर थोड़े से यानी मतलब दस पाँच मिनट की देरी हो गई होगी, पर इतनी देर में आप आसानी से कान्हा जी की भोग की थाली बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमारी पूड़ियाँ भी बन के तैयार हो गई है और इस तरह से मैंने कान्हा जी की थाली भी तैयार कर ली है। एक बार इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए।